They call me a god. They call me a god.
Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं एक स्टैचू बनाने वाली हूँ। Hello everyone, welcome to my channel. So कैसे आप सभी लोग, I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो, मैं आ गई हूँ एक और इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियो लेकर। एंड आज की वीडियो ना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है because आज ना मैं एक स्टैचू बनाने वाली हूँ, वो भी लाइफ में फर्स्ट टाइम मैं स्टैचू बनाने वाली हूँ। तो पता नहीं कैसा बनेगा क्योंकि मैंने पहले कभी ट्राई नहीं किया। और सबसे पहले तो I am sorry because इतने दिनों बाद वीडियो आई है ना, I think एक महीना हो गया है। एक महीने बाद मैं लॉन्ग वीडियो लेकर आई हूँ। शॉर्ट वीडियोस तो एक्चुअली मैं लेकर ही आ रही थी, बट लॉन्ग वीडियो काफ़ी टाइम से नहीं आ रही थी, तो इसलिए I am sorry. But आगे मैं कोशिश करूँगी कि कंटिन्यू आप लोगों के साथ में बनी रहूँ। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले तो ना मैंने यहाँ पर एक प्लास्टिक की शैम्पू की बोतल ले ली थी और बहुत सारा न्यूज़पेपर भी। और इस न्यूज़पेपर को ना मैं इस प्लास्टिक की बोतल पर कवर कर दूंगी। थोड़ा सा ना स्टार्टिंग में मैंने ग्लू भी लगा दिया था ताकि ये बोतल से ऐसे न्यूज़पेपर फिसले नहीं। और यहाँ पर आप लोग एक चीज़ नोटिस करना कि स्टार्टिंग में नीचे की साइड मैंने थोड़ा कम न्यूज़पेपर लगाया एंड ऊपर की साइड में थोड़ा ज़्यादा लगाया है। और यहाँ पर न्यूज़पेपर को लपेटने के बाद में इसके ऊपर मैंने सिल्वर फॉइल को भी अच्छे से इस तरह से कवर कर दिया था because newspaper में चांस रहते हैं कि वो छूट सकता है या इधर उधर हो सकता है, लेकिन सिल्वर फॉइल को हम अच्छे से सेट कर देंगे ना तो वो इधर उधर नहीं होगा, वैसे का वैसे सेट हो जाएगा। एंड उसके बाद में अब यहाँ पर मैंने ये होममेड क्ले से ये स्टैचू बनाना स्टार्ट कर दिया है। तो अगर आप लोग चाहते हो ना कि मैंने ये होममेड क्ले किस तरह से बनाया तो उसकी वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँ, तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट में बता दीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए वो लॉन्ग वीडियो भी लेकर आ जाऊँगी जिसमें कि मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊँगी कि मैंने ये क्ले जो है वो किस तरह से बनाया है। तो यहाँ पर पहले तो मैंने एक लेयर इस तरह से चारों तरफ लगा दी थी एंड उसके बाद में थोड़ा और क्ले मैंने यहाँ पर मोटी सी लेयर लगाने के बाद में आँखों का शेप देना स्टार्ट कर दिया था। और यहाँ पर ना हमें थोड़ा-थोड़ा हाथों पर इस तरह से पानी लेना ना और उससे इस तरह से सेट करते रहना, यानी कि पानी लेंगे ना अगर हम तो ये ना बहुत ही अच्छे से आप लोग देख ही सकते हो कितने अच्छे से फिनिशिंग भी आ जाती है। और इसमें ना बिल्कुल भी ऐसा पता नहीं चलता कि हाँ हमने कौन सी साइड से जो है वो अलग से बाद में दोबारा क्ले लगाया था, because जब हम फिंगर पर पानी लेकर उसे अच्छे से शेप देंगे ना तो वो उसी के साथ में एडजस्ट हो जाएगा, ऐसे अलग सा नहीं लगेगा। मोल्डेड क्ले जो होता है ना, जब हम उससे कोई भी ऐसा स्टैचू या कोई भी ऐसा आर्ट पीस बनाते हैं, I know कि जो बड़े आर्टिस्ट होते हैं वही वो तो बना सकते हैं, लेकिन जैसे कि मैं फर्स्ट टाइम बना रही हूँ या आप लोग भी कभी बनाए फर्स्ट टाइम या आप लोग इतने अच्छे से नहीं बना पा रहे हो तो moulded clay I think statue वगैरह बनाने के लिए इतना अच्छा नहीं रहता है। होममेड क्ले काफ़ी सही रहता है क्योंकि हम पानी से जैसे थोड़ा थोड़ा सेट करेंगे ना तो वो काफ़ी अच्छे से उसमें फिनिशिंग भी आ जाती है।
और आप लोग देख ही सकते हो यहाँ पर मैंने नोज़ बना दिया एंड उसके बाद में मैंने लिप्स बनाने स्टार्ट कर दिए हैं। और आप लोगों को एक बात बताऊँ, यहाँ पर लिप्स बनाना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल हो गया था because यार शेप ही नहीं आ रहा था बिल्कुल भी। और साथ ही ना अभी तो आप यहाँ पर ये फेस भी देख रहे हो कितना ऐसा आड़ा टेढ़ा सा लग रहा था, बिल्कुल कार्टून जैसा। लेकिन धीरे धीरे जैसा मुझे समझ आता गया ना, मैंने ये भी ठीक करने की कोशिश की। और लेकिन उससे पहले तो ना मैं ये लिप्स ठीक करने की कोशिश कर रही थी because मैं सोच रही थी थोड़ा जैसे स्माइल वाले लिप्स होते हैं ना, थोड़ा इस टाइप से बने, लेकिन ये तो इतने खड़ूस वाले लिप्स बन रहे थे ना मुझसे। लेकिन उसके बाद भी मैंने सोचा कोई बात नहीं, ट्राई करके देख लेते हैं, ख़राब भी बन गया तो क्या हो गया ना, ट्राई करके तो देखते ही हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा पानी लिया और साथ ही फिंगर से इसको थोड़ा-थोड़ा ठीक करने की कोशिश की, लेकिन अभी ये ठीक नहीं हो पा रहे थे। फिर मैंने सोचा पहले फेस ठीक कर लेती हूँ, उसके बाद में कोशिश करूँगी। तो यहाँ पर ना मैंने ये थोड़ा गालों को बनाने की कोशिश की। तो यहाँ पर ना मैंने थोड़ी सी और लेयर यहाँ पर ये क्ले की लगाई और उसके बाद पानी का थोड़ा-थोड़ा यूज़ किया मैंने इसमें और फिंगर से इस तरह से सेट की। यहाँ पर आप काफ़ी अच्छे से देख रहे हो कि ये जो मैंने दोबारा से लेयर लगाई थी कितने अच्छे से यहाँ पर ये फेस के साथ में सेट हो गई थी जब मैंने पानी और फिंगर की हेल्प से इस तरह से इसको थोड़ा ठीक किया था। तो उसके बाद में आइज़ में मैंने एक पतली सी लाइंस बना दी थी ताकि ये और भी ज़्यादा अच्छा लगे। एंड उसके बाद में ऊपर की साइड पे भी मैंने यहाँ पर क्ले की एक पतली सी लेयर लगा दी थी और पानी और फिंगर की हेल्प से इसको चारों तरफ से ठीक कर दिया था, यानी कि फेस के साथ में कि जो क्ले था वो मैंने अच्छे से एडजस्ट कर दिया था और यहाँ पर ताकि ये थोड़ा सा अलग-अलग सा ना लगे। एंड इसके बाद में अब यहाँ पर ये जो गर्दन मैंने बनाई है ना, इसमें मैंने यहाँ पर ये एक और क्ले की लेयर लगा दी थी इस तरह से और इसको भी मैंने फेस के साथ में पानी और फिंगर से अच्छे से सेट कर दिया था। तो यहाँ पर ये इतना काम तो हो गया था और अब बारी आती है यहाँ पर ये कान बनाने की। तो मुझे ना ऐसा लगा कोई बात नहीं, कान तो आसानी से बन जाएंगे, लेकिन मेन बात ये फेस बनाने की थी। लेकिन सच्ची बताऊँ ना, कान बनाने में भी मुझे इतना टाइम लग गया था, मतलब कान मुझसे ठीक से नहीं बन रहे थे। एक बार में एक साइड के कान तो मुझसे बन गए थे, लेकिन ये जो मैं अभी दोबारा मैं बना रही हूँ दूसरी साइड के, ये ठीक से नहीं बन रहे थे। फिर ये भी मैंने बहुत अच्छे से मतलब ऐसे पानी से और फिंगर से सेट करते करते बहुत टाइम तक, तब जाके ये थोड़ा ठीक से ऐसे कान बने थे। तो यहाँ पर मैंने पानी और फिंगर का ही यूज़ कर कर के इस तरह से ये बनाया था पूरा स्टैचू, because उससे ना बहुत ही अच्छे से स्मूथ हो जाता है और काफ़ी अच्छे से सेट भी हो जाता है। तो इसके बाद में अब बारी आती है सर के बाल बनाने की। तो I think अब तो आप लोग समझ के होंगे कि ये मैं किसका स्टैचू बना रही हूँ, और अगर नहीं समझे हो ना तो आप दो मिनट में समझने वाले हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने ये एक गोल लड्डू सा मैंने क्ले का बनाकर ये सबसे ऊपर ये मैंने सर पर रख दिया था। उसके बाद में ये मैंने गोल गोल छोटे छोटे पीस जो थे ये सर पर इस तरह से लगा दिए थे। और उसके बाद में पेन के कैप की हेल्प से ना इसमें थोड़ा थोड़ा मैंने इस तरह से ये शेड सॉरी शेड नहीं, एक्चुअली शेप दे दिया था। तो यहाँ पर अब तो आप लोग समझ ही गए कि ये मैं बुद्ध जी का स्टैचू बना रही हूँ। और इसके बाद में यहाँ पर अच्छे से इसको ड्राई होने के लिए पहले तो मैंने छोड़ दिया था और ड्राई होने के बाद में ना अब बारी आती है पेंट करने की। और पेंट करने में भी ना सच्ची में आपको बताऊँ, मुझे लगा था चलो पेंट में तो कोई टेंशन नहीं है, पेंट तो मैं इजीली कर ही लूँगी, लेकिन उसमें भी ना इतनी गड़बड़ होगी। पहले मैंने ब्लैक कलर अप्लाई किया, फिर मैंने सोचा सिल्वर कलर से ना थोड़ा इसमें शेड दूंगी तो अच्छा लगेगा, ब्लैक के साथ सिल्वर का कॉम्बिनेशन अच्छा लगेगा और अच्छा लगता भी है, लेकिन मुझसे पता नहीं क्यों ठीक से नहीं हो पाया। फिर उसके बाद ये गड़बड़ हो गई और फिर मैंने दोबारा से इस पर जो है ब्लैक कलर अप्लाई किया और फिर मैंने सोचा कि मैं अब सिल्वर कलर का जो है वो शेड नहीं दूंगी, अब ना मैं गोल्डन कलर का शेड दूंगी। तो यहाँ पर पहले मैंने ये बालों पर जो था गोल्डन कलर का शेड दे दिया था। उसके बाद मैंने चेहरे पर ज़्यादा शेड नहीं दिया, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में कोशिश की थी तो मैंने चेहरे पर ज़्यादा शेड नहीं दिया था। थोड़ा मैंने इस तरह से आईज़ पर, नोज़ पर, लिप्स वगैरह पर दे दिया था और थोड़ा सा ही कानों वगैरह पर। तो फाइनली हमारा स्टैचू बनकर रेडी हो गया है, जो कि वैसे तो मुझे काफ़ी सही लग रहा है, जैसे कि मैंने फर्स्ट टाइम बनाया, लेकिन अभी मुझे और ज़्यादा मेहनत और प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, जो कि मैं ज़रूर करूँगी। और बाकी आपको ये कैसा लगा ना कमेंट करके ज़रूर बताना। And thank you so much जो आपने मुझे इतना अच्छा आइडिया सजेस्ट किया।
तो आज की वीडियो में हमने बनाया है गौतम बुद्ध जी का स्टैचू, जो कि मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया है। I know इतना परफेक्ट तरीके से तो नहीं बनाया, लेकिन जैसे कि मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये कैसा लगा। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और हाँ, मैंने ना अपने सेकंड और थर्ड चैनल का नाम और लिंक ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जल्दी जाके सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियो के साथ में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, Radhe Radhe.